नमस्कार भाईदूज की आपको बधाईयां आज दिपावली का चोथा दिन है चोथे दिन भाईदूज का तहवार मनाया जाता है हिंदु धर्म में भाईयों और बहनों का दो तहवार मनाया जाते हैं एक राखी जो श्रावन के महीने में बनossenता है पुरणिमा पर और एक कार्थिक महीने के अंदर दिवाली के दो दिन बाद भाईदूज बनता है राखी का महत्व ये है कि भाई अपने बहन को ये विश्वास दिलाता है कि हम तुमारे लिए जान दे देंगे और तुमारे लिए सब कुछ करेंगे भाई दूज का महत्व ये है कि बहन अपने भाई की लंबे उमर की कामना करती है और उस दिन वो उब्वास करती है और उसके बाद अपने भाई को टीका लगा कर उसको मोली बांती है और उसको वियंजन खिलाती है और उसको ये बोलती है कि वो अच्छी तरह तेल की मालिश करके यमना में या गंगा में या किसी नदी में नहाए अगर नहीं नहा सकता तो बेहन के घर में नहाए उसके बाद व्यंजन खाके बेहन का लंबी उम्र का आशिरवाद ले भाई दूस इसकी क्या कहानी है यमना और यम ये दोनों बच्चे हैं चाया के च्छाया कौन सूर की बेटी थी मुद्चे जाया यमना और यम इन दोनों में बहुत प्यार था और यमना जो उसकी बहनती यम्राज की वो हमेशा अपने भाई को कहती थी कि मेरे घर पधारा करो पर यम्राज बड़े व्यस्त रहते हैं बहुत समय नहीं मिलता है तो कहते थे मैं आऊंगा और एक बार उन्हों यह प्रण कर लिया कि मैं अपनी बहन को खुश करने के लिए जरूर जाओंगा तो कार्तिक की महिने के अंदर दिवाली के दो दिन बाद उन्होंने अपनी बहन के घर जाना प्लान बनाया बहन बहुत खुश हुआ और बहन ने बड़ी अच्छी मिठाईयां अच्छी सबजी यम बड़े प्रसंद हो गए यम ने कहा बहन तुम जो भी मांगो मैं वो देने को तयार है बहन ने कहा कि आज के दिन जो भी भाई अपनी बहन के घर आए और उसको अच्छे पूजा करके उसको अच्छे उपाहर दे और उसका आशीरवाद ले उसको तुम ये वर्दो कि तुम उसको कभी भी नर्क में नहीं जाने को वो हमेशा स्वर्ग में जाएगा जम्राज ने कहा तथास्तु एसा ही होगा तो आज के दिन भाई दूज के दिन जो भी भाई अपनी बहनों का अशीरवाद और प्रेम पाते हैं उनको अच्छे अच्छे उपाहर देते हैं और उनके घर जाके पूजा पाठ करते हैं उनको भगवान भी सीधा स्वर्ग में ले जाता है और भैंक का अशीरवाद उन्हें लंबी उम्र देता है भारतिय संस्कृति में सबसे खुबसूरत बात यही है कि हर तेहवार के पीछे कोई कथा या कोई इतिहास है आप सबको भाई दूज की हार्दी बधाईयां डॉक्टर भल्ला की किस्सा गोई में आपको ये कारिक्र